लोकसभा चुनाव को देखते हुए उत्तराखंड में बूथ जीतो चुनाव जीतो के मूल्यों पर लगातार BJP चल रही है। BJP के अपने पदाधिकारियों की जिम्मेदारी तय कर दी है। प्रदेश अध्यक्ष महेंद्र भट्ट ने कहा है कि राज्य की सभी बूथों पर पन्ना प्रमुखों की नियुक्ति कर दी गई है। इसी के साथ साथ अब प्रांत से लेकर बूथ स्तर तक के पदाधिकारियों को पन्ना प्रमुख बनाया गया है। यह पदाधिकारी जिस बूथ पर वोटर, वो, वोटर्स होंगे वहां पर मतदान सूची के जिस पन्ने पर उनका नाम होगा, बूथों पर पन्ना प्रमुखों की नियुक्ति करने के साथ ही उनके सहयोग के लिए टोलियों की नियुक्ति भी की गई है। तो लगातार BJP जो है वो पन्ना अध्यक्ष को लेकर के लगातार बातचीत कर रही है। पन्ना अध्यक्ष को जो उनके इंस्ट्रक्शंस है वो दे दिए गए हैं। कार्यकर्ताओं को चुनाव जीतने का मंत्र जो है वो दे दिया गया है। तो जनता के बीच BJP के पदाधिकारी जो है वो लगातार पहुंच रहे हैं। पन्ना प्रमुखों को लेकर के भी लगातार उन्हें ट्रेनिंग दी जा रही है। पन्ना प्रमुखों के रूप में कार्यकर्ताओं से मुलाकात कर रहे हैं, लगातार उनसे बातचीत चल रही है, किस तरीके से उनको मैनेजमेंट करना है, किस तरीके से हर वोटर की जानकारी उनको रखना है और इन तमाम चीजों को लेकर के BJP तैयारी कर रही है। वहीं हरिद्वार में congress को एक और बड़ा झटका लगा है। दरअसल congress के प्रदेश महासचिव राजेश रस्तोगी congress छोड़कर BJP में शामिल हो गए हैं। वहीं इस कड़ी में BJP नेता राजेश रस्तोगी से खास बातचीत की हमारे संवाददाता रामगोपाल ने। उन्होंने क्या कुछ कहा, आइए आपको सुनाते हैं।
लोकसभा चुनाव है और दलीय प्रत्याशी भाजपा में जाने का जो सिलसिला है वो लगातार जारी है। अभी हाल ही में यानी कि कल जिस तरीके से हरिद्वार में एक बड़े कार्यक्रम में congress के प्रदेश महासचिव राजेश रस्तोगी ने भाजपा का दामन थामा है। बात करते हैं क्या नाराजगी है। रस्तोगी जी, आपने भाजपा का दामन थाम लिया है, कैसी नाराजगी देखने को मिली है? congress में लंबे समय से आपने काम किया है।
परिवारवाद के खिलाफ मुझे नाराजगी है, नहीं होनी चाहिए। पार्टी के कार्यकर्ताओं को मौका मिलना चाहिए। हमारे पास डॉक्टर गौरव चौधरी है, गुर्जर बिरादरी का, जो चुनाव लड़ सकता था। हमारे पास सचिन गुप्ता है रुड़की का, जो लोकसभा का चुनाव लड़ सकता था। हमारे पास राजेश रस्तोगी है जो लोकसभा का चुनाव लड़ सकता था। हमारे पास डॉक्टर संजय पालीवाल है जो लोकसभा का चुनाव लड़ सकता था। हमारे पास यशपाल राणा है जो लोकसभा का चुनाव लड़ सकता था। हमारे पास डॉक्टर नोमान है रजा है जो लोकसभा का चुनाव लड़ सकता था। इनका बेटा क्यों, क्यों इनका बेटा कहाँ?